देखें सदियों से कहावत है कि संडे हो या मंडे रोज खाओ अंडे पर ये गर्मी में भी क्या रोज अंडे खाना सही होता है और अंडा एक ऐसा खाना है चो लगबख बरो से लिके बुजरुग तब काफिय लोग की फेवरिट भी होती है और ये वर्सिटाल होने के वज़े से काफिय लोग अलग अलग फॉर्म में भी इसको खा सकते हैं जैसे कि किसी ने ओमलिक बना लिया, किसी ने इसको बॉयल कर लिया, किसी ने इसकी कड़ी बना ली तो किसी ने इसका भुजिया बना लिया अलग-अलग तरीकी से इसको खाया भी जा सकता है यह बहुत ही अच्छा protein source होता है और इसमें बहुत सारे ऐसे वाइटमिन्स होता है जो हमारे सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है तो इसलिए doctors भी अंडा खाने की सरहा देते हैं परका इस गर्मी में रोज अंडा खाना स सकते हैं काफी लोग यह बताते हैं कि अगर हम रोज अंडा खाएंगे तो यह हमारे पेट को गरम कर देंगे इसमें कितनी सच्छाई होती है क्या बताते हैं experts कर दो झार्फ है थे अंडे में बहुत ही मात्रा में प्रोटीन और वाइटमीन होती है जिसकी वज़े से experts रोज अंडा खाने की सलहा देते हैं अंडे में बहुत ज़्यादा वातर में प्रोटीन होने के वज़े से ही और फैट काँ पी होता इसके जैसे काफी लोग बोलते हैं ना कि अडे को अवाइट करना चाहिए इसको इसको हटा की रखना चाहिए गर्मी में पर एक्सपर्स ही बताते हैं कि अगर आप रोज एक अंडा खाते हो ना तो कभी भी यह आपके बॉन टेंपरचर को नहीं बढ़ाता तो इसलिए गर्मी में आप रोज एक अंडा खा ही सकते हो एक्सपर्स यह बताने हैं कि अडे में बहुत अच्छी मात्रा में प्रोटीन और माइक्रो निट्रेंट्रेंट्स होता है जो हमारे शरीर्मी रोग प्रतिरोध खशमता को बढ़ाने में मदद करता है बिमारियों से लड़ने में मदद क करके खाएं क्योंकि गर्मी के टाइम पर नॉर्मली फ्राइड चीजों को अवाइड करने के सलाह दी जाती है तो अंडे को भी आप फ्राइड नहीं करना है आप चाहो तो इसका बॉइल या कोई भी सबजी बना लो पर इसको फ्राइड करके मत खाऊ दिके एक्सपर्स यह बता रहे हैं कि गर्मी है इसलिए आप अंडा नहीं खाऊगे ऐसा सोच भी रखना सही नहीं क्योंकि आपके शरी में जो प्रोटीन की ज़रत होती है उसको आपके शरी तक पहुचाना भी आपकी ही ड्यूटी है और अंडे से आपको काफी अच्छी मात्रा में प्रोटीन म कर बड़ी है तो उस टाइम में आप अंडे को अवाइड कर सकते हो अलवास नाच्वली अंडे को अवाइड करना सही डेसिशन नहीं होता और अगर आपको अंडे को लेके कोई भी कन्फूजन है तो डिरेकली आप डॉक्टर से कंसल्ट करें और अंडा खाने से अगर किसी करें और सब्सक्राइब थैंक यू